हलो गैस वेलकम तो गौवर्मेंट जब प्रफिशन गाइज 200 प्लेस एडियम्स और फ्रेजर की स्रीज में अपस वागत है दोस्तों जैसे कि हमको पता है कि यूपी पिसल के एक्जाम के प्रपस से मैं ये 200 प्लेस जो है डियम्स और फ्रेजर की स्रीज इसमें कंटिन्यू कर होँगा एडियम्स और फ्रेजर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक्जाम के प्रपस से तो आगे इसके पर कांटिन्यू रहेंगे और लगभग 200 या 200 से ज्यादा कुछ जो इंपॉर्टेंट होंगे वह सारे मैं इसमें डिसकर्स करूँगा ये कई सारी बुकों से मैंने कलेक्टि भी किये हैं जो इंपॉर्टेंट बुक्स है और जो है काफी इंपॉर्टेंट है हमारे एक्जाम के परपस से तो चली सुरू करते हैं तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा जैसे कि स्क्रिन पर आज का हमरा पहला जो है एडियम क्या है अबोन ओफ कंटेंशन तो हमारा क्या हो जाएगा matter of dispute इसका जो है answer हो जाएगा matter of dispute नेक्स्ट हमारा once wits end at once wits end तो अगर हम इसके मतलब जाने हैं इसका हिंदी में इसका मतलब यह होता है कुछ इस तरह से मतलब होता है कि किसी समस्य से इतना ज्यादा परेशान हो जाना कि समझ में ही ना आए कि क्या किया जाया या क्या ना गिया जाया मतलब पूरी तरह से कन्फ्यूज हो जाना है कोई प्राब्लम हमारे पास आती है तो इससे हम इतने ज्यादा कन्फ्यूज जाते हैं कि हमें समझ भी नहीं आता कि हम क्या करें और क्या ना करें तो इसका मतलब कुछ इस तरह से निकल करता है मतलब at once wits end इसका मतलब यही होता है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा to be puzzled क्या हो जाएगा इसका मतलब to be puzzled next हम देखें तो next हमारा है a man of letters देखिए a man of letters से ही जायर होता है पत्रों का आदमी एक sense बता रहा हूँ यहाँ पर कोई मतलब की इसका meaning यह नहीं है तो इससे अगर आप sense निकालना चाहें तो इसका मतलब यह हो जाता हिंदी में कि साहिति कोडिका बिद्धुता पूर्ण कोशल a man of letters तो मतलब साहिति कोडिका बिद्धुता पूर्ण कोशल तो इसका क्या हो जाएगा इसका जो answer हो जाएगा proficient in literary art क्या हो जाएगा इसका proficient in literary art तो next देख लेते हैं next हमारा है at sixes and at sevens at sixes and sevens तो देखिए इसका मतलब होता है कि अभिवरस्थित आस्ट बस्त तरीका देखिए at sixes and sevens मतलब बिखरा हुआ अभिवरस्थित चीजे तो इसका अगर हम देखिए answer तो इसका answer करा जाता है answer इसका क्या निकल करा जाता है हमारे शामने इसका answer हो जाएगा in disorder or confusion क्या हो जाएगा in disorder or confusion तो एक लिए next देख लेते हैं next हमारा है 줘 अब बर्स आई व्यू देखिए अब बर्स आई व्यू का मतलब देखिए यह होता है आपको इसके संटेंसे ही पता चलाओगा बर्स आई व्यू मतलब की जो है अब बर्स आई व्यू मतलब बिना ज्यादा अटेंशन के संटेंसे देखना तो इसका मतलब देखिए हो जाएगा आपका मतलब अगर हिंदी में इसकी बात करें तो विहंगम दिश्टी होना बहुत ही मतलब संटेंसे किसी चीज़ को देख लेना तो इसका मतलब हो जाएगा मतलब के एक जनरल व्यो सामान व्यू बहुँ ज़्यदा गंभीता जने देना उस पर जढ़ाद आटेंशन न देना किसी चीज़ पर महलब बाडसा आई व्यू उड़ते वर्ट की तरह हलका सा जनरल व्यू दे देना तो यह हो जाता है, इसका general view from above, उपर से कोई general view दे देना, ठीक है, next हम देखें, तो next हमारा होता है, bad blood, sorry, bad blood, तो देखे, bad blood के तो sensor ही आपका clear हो जाता है, कि दुर्भाव या bear, bad blood, मतलब क्या के दहीं, बड़ा खून, बड़ा गंदा खून है यह मेरा, आपने फिल्मों में कई सारे dialogue सुने हो गए, तो इसी तरह से मतलब यह कह सकते हैं कि दुर्भाव या bear की भावना रखने वाला, तो इसका मतलब हो जाता है, enmity, मतलब सतुत्ता पून भावना, क्यों हो जाता है, enmity, next हम देखें, तो next हमारा beat about the bus, beat about the bus, अगर इसकी हिंदी जाने, तो इसका मतल क्या भावना फांकते रहें कुछ और ही बारे में बात करते रहें, वह ही मतलब beat about the bus, तो अगर इसका हम देखें, तो इसका हो जाएगा, does not take specifically, क्या हो जाएगा, does not, sorry, take कह रहा हूं, does not talk specifically, क्या हो जाएगा, इसका does not talk specifically, next हम देखें, तो हो जाएगा bad hats, देखी, bad hats का बहुत ही बुरा चैत्र बैड हेट्स कुनलब होगा पीपल आफ, बैड कारेकटर्स इसका मतलब के हो जाएगा पीपल आफ, बैड कारेकटर्स यह सारी बहुत ही ज्यादा इंपरटन्ट इडियंस और फ्रेजज में यहाँ इसके सरे ऑफरी कहना है दोस्तों बस आप हमारे सारे इसमें बने रहिए और मैं आपको लगबख सारे इडियम से जब्राइब करने की कोसिस करूँगा जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट है अगर आप ये वीडियो सारे देख लेंगे तो आपको इडियम से एंड फ्रेजे जो हैं कहीं और ज्यादा मार्क असंगत तो मतलब इसका हो जाएगा इर्लिवेंट इसका मतलब क्या हो जाएगा इर्लिवेंट इसका मतलब क्या हो जाएगा इर्लिवेंट नेक्स हम देखें तो नेक्स है बीटन हॉलो नेक्स क्या है बीटन हॉलो देखिए इसके सेंसे ही क्लियर हो रहा है कि जो बी वीटन कम्प्रिहेंसिवली क्या हो जाएगा इसका मतलब वीटन कम्प्रिहेंसिवली यानि की पूरी तरह से पराजित कर देना ठीक है नेक्स हम देख लेते हैं तो नेक्स है ब्लैक सीप तो यह तो बहुत ही ज़्यदा प्रचलित मुहावरा है बहुत ही ज़्यदा प्रचलित है इसको आप बहुत अच्छे से जानते होंगे मतलब कुल का कलंक बहुत ही अच्छे से जानते हो ब्लैक सीप कि वो मेरे कुल का ब्लैक सीप है मतलब मेरे कुल का कलंक है वो तो इस तरह से जो है इसका मतलब फिर क्या निकल जाएगा person with bad reputation क्या हो जाएगा इसका मतलब person with bad reputation चले next देख लेता है तो next है हमारा back seat driver देखे back seat driver का मतलब होता है कि ऐसा ऐसा इसा इंसान जो मतलब मुझे अन चाही सलाह है देता रहता है बेवजे की सलाह देते रहता हैं तो मतलब हम देखे तो इसका मतलब हो जाता है person who gives unwanted advice person who gives unwanted advice next हम देखे तो next हमारा by leaps and bounds by leaps and bounds का मतलब होता है बहुत तीजी से मतलब very fast या rapidly जिसको हम बोल सकते हैं ठीक है next हम देख लेते हैं next हमारा board the palm next हमारा है board the palm board the palm जो होता है इसको रड़ लीजी आप थोड़ा सा इसका मतलब होता है विजीता या विजी तो इसका मतलब हो जाएगा was victorious इसका मतलब क्या हो जाएगा was victorious next है blazer trial next क्या है मारा blazer trial तो blazer trial का मतलब होता है अगडी या अगवा किसी चीज में अगडी रहने वाला या अगवा blazer trial तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा, initiate work and be a pioneer, ठीक है, फिर by fits and stars, तो इसका मतलब हो जाता है, अनियमित धंगशे, तो इसका मतलब हो जाएगा, irregularly, इसका मतलब क्या हो जाएगा, irregularly, ठीक है, नेक्स देख लेते हैं, नेक्स हमारा by putting two and two together अब देखिए by putting two and two together इसका मतलब भी होता है हिंदी में अगर जाने तो इसका मतलब होता है तत्यों के आधार पर पस्थितियों का आकलान करना मतलब by putting two and two together का मतलब होता है कि तत्यों के आधार पर पस्थितियों का आकलान करना तो अगर हम इसका आंशर देखें तो हो जाएगा हमाना to deduce from given facts to deduce from given facts पर नेक्स है birds of the same feeder देखिए birds of the same feeder का मतलब तो आप बिल्कुल अच्छे समझते होंगी चोर-चोर मोसरी भाई हिंदी में बहुत ज़्यादा आपने कावस सुनी होगी तो इसका मतलब की सेम करेक्टर्स वाले लोग एक ही तरह के जिनके करेक्टर्स होते हैं मतलब तो इसका मतलब क्या हो जाएगा person of same characters person of same character ठीक है next हम देखे next हमारा है catnap next हमारा क्या है catnap catnap का मतलब होता है कि जपकी बहुत ही हलकी सी निंद लेने लेना तो इसका मतलब क्या हो जाएगा short sleep क्या हो जाएगा इसका मतलब short sleep ठीक है चलिए next देख लेते हैं next हमारा है curtain lecture next हमारा क्या है curtain lecture curtain lecture का मतलब होता है दोस्तों अगर हिंदी में जाने इसको तो dart foot car होता है curtain lecture curtain lecture का मतलब dart foot car होता है लेकिन यह जो not fact का होती है positive में दी जाने वाली not fact का जैसे किसी को सुधाने के लिए किसी को साउधान करने के लिए तो इसका मतलब हो जाता है कि cautionary talk given in private cautionary talk given in private next है हमारा crying for the moon अब देखिए crying for the moon का मतलब आप बहुत अच्छे से जानते होगी कि चांद को पाने के लिए रोना मतलब चांद को मुझे चांद को लाकर देखिए उसे बच्चे छोटी छोटी बागने लगते हैं कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए तो crying for the moon का मतलब यह होता है कि कि किसी असंभू की इच्छा करना तो अबर इसके असंभू की इच्छा करना तो अगर इसके अंसर की बात करें तो यह हो जाएगा wishing for something impossible नेक्स अगर देते हैं तो draw a blank the draw a blank का अगर हिंदी में जाने तो इसका मतलब होता है कि asphal हो जाना itel नेच्स अम देखें तो निएक्स्ट हम एमारा dumki jest думki jest ka मतलब होता हले हिंदी में जाने तो मतलब लंबे Yes मतलब Хิंदी क्या हो जाएगा long time क्या हो जाएगा a long time और next क्या हमारा down the drain नेक्स्ट क्या है हमारा down the drain इसका मतलब हो जाना ही, उसलिस हो जाना, तो इसका मतलब क्या हजाएगा ब early time 2013, ended in smoke थूइं में उड़ाना, तो इसका सेometer क्या निकलता ही कोई परनाम नहीं क्या है तो इसका मतलब हो जाएगा yielded no practical result इसका मतलब क्या हो जाएगा yielded no practical result तो दोसों यह था इसका second part next part मैं कल फिर्स को upload कर दूँगा इसी तरह से मैं इसको कुछ पार्टों में पूरी वीडियो लेक्चर को finish कर दूँगा इस पूरी स्रीज को finish कर दूँगा जिसमें आप 200 से अधिक most important Indian fridges जानेगे और वो exam के purpose से बहुत ज़्यदा important होगे अगर आप कोई भी उठा कर देखेंगे कुछ भी उठा कर देखेंगे तो आपको वहां पर मिलेंगे बहुत important है इसलिए इनको मैंने यहां पर collect किया तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको हमारा पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को like जूरूर करें और हमारे चैनल को subscribe भी करें ताकि इसी तरह के और वीडियो आपको मिलते रहें मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए thank you